Hello guys, welcome back to my channel. आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इंडिया वर्सेस ऑस्ट्रेलिया के बीच में 3 ODI के मैचेस होने वाले हैं। 28 दिसंबर से लेके 3 जनवरी तक 3 मैच होने वाले हैं। ODI series है, टेस्ट अभी ख़त्म हुआ है, काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस रहा इंडिया वुमेंस का टेस्ट में बैक टू बैक। मैंने बोला ही था भाई, इंडिया जो है काफ़ी ज़्यादा कॉन्फिडेंस मिला होगा। इंग्लैंड के सामने जो जीत हासिल की थी उसको बहुत तगड़े मार्जिन से, 300 प्लस के मार्जिन से जीत हासिल की थी, तो उनका कॉन्फिडेंस था काफ़ी हाई। वहीं ऑस्ट्रेलिया लगा देख के कि थोड़ा सा अंडर प्रिपेयर था। बात करते हैं गाइस, ये मैच जो होने वाले हैं 3 ODI होंगे, इसके बाद 3 T20 भी हैं, उनकी हम नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे। लेकिन ये एक वीडियो जो है गाइस, आप फर्स्ट मैच में काम में आएगी, फर्स्ट मैच के बाद सेकंड मैच भी आपको काम में आएगी और थर्ड मैच भी काम में आएगी। तो आप कहीं कोई वीडियो ढूंढने की ज़रूरत नहीं है, सेकंड मैच हो तो भी इसी वीडियो पे आके आप रेफ़र कर सकते हो। मैं इतनी वैल्यू आपको दे दूंगा कि आपको तीनों में काम में आएगी। और लास्ट में मैं आपको सेकंड मैच और थर्ड मैच में क्या करना है इस वीडियो के ज़रिए वो भी मैं आपको बता दूंगा, किसका मैच करना है और बस आपको अपना grand league small league call लेना है वो भी मैं आपको बता दूंगा नेक्स्ट 2 मैच के लिए। क्योंकि क्या है, सेम ही वेन्यू पे तीनों ही मैच जो है वो है एक ही वेन्यू के ऊपर, wankhedestadium, जो कि काफ़ी मेरे हिसाब से तो बिल्कुल एक कह सकते हो कि अच्छी बात नहीं है ये कि सारे ही मैच, मतलब सारी पूरी सीरीज़, पूरा टूर जो है, और ये ऐसी बार नहीं कि ऑस्ट्रेलिया आई है तो मुंबई में कर रहे हैं, हर बार भाई, हर बार सारे ही मैचेस मुंबई। सारे जितने भी फॉरेन प्लेयर्स हैं उनसे पूछो, इंटरनेशनल प्लेयर्स से, उन्हें इंडिया मतलब मुंबई, बस उनको और कोई वेन्यू पता ही नहीं होगा, क्योंकि कभी ले ही नहीं गए हो तुम, कभी तुमने रखा ही नहीं है वहाँ पर। तो वही है, बहुत गलत बात है ये। I hope BCCI consider करे और आगे जाके जो है डिफरेंट वेन्यूज़ पे डिफरेंट अरेंजमेंट भाई करो ना। जब आप सब कुछ बराबर दे रहे हो तो ये जो प्लेइंग एक्सपीरियंस है वो भी बराबर का देना चाहिए। बाकी गाइस, ये 3 जो मैच हैं ODI के वो हैं wankhedestadium के ऊपर, जहाँ पर अभी टेस्ट हुआ था। उसके बाद जो 3 T20 के वो है अलग वेन्यू के ऊपर, वो DY Patil पे है, तो वो भी मुंबई के अंदर। तो क्या आप बोर कर रहे हो भाई पब्लिक को भी, और इन the sense mainly तो प्लेयर्स को ही बोर कर रहे हो आप, और कोई मज़ा नहीं रह जाता ना फिर यार। सारे ही मैच जब एक ही वेन्यू पर हो तो पता है भाई वही पिच होगी, बस थोड़ा सा चेंज होगा, आना है, ये करना है, क्या मतलब है। शुरू करते हैं प्रीव्यू को। 28 सितंबर को पहला ODI, 30 दिसंबर को दूसरा और 2 जनवरी 2024 को तीसरा ODI। ODI में गाइस मैंने थंबनेल पे भी आपने देखा होगा, टेस्ट में मिली ऑस्ट्रेलिया को हार, लेकिन ODI में है इंडिया का बुरा हाल, तो वो मैं आपको भी बताने वाला हूँ। सबसे पहले एक चीज़ बता दूँ, तीनों मैच का जो टॉस टाइम है वो 1 बजे ही रहेगा। 1:30 बजे मैच शुरू होगा, 1 बजे दोपहर में टॉस होगा। तो सभी खेल सकते हो आप, काम भी करते हो तो आपको ऑफिस ब्रेक में खेल सकते हो आराम से। लाइव स्ट्रीमिंग जियो सिनेमा पे आपको ईजिली देखने को मिलेगी, फ्री है जो कि टोटली।
ODI की बात करें दोनों टीम ODI के अंदर, तो बिल्कुल रिसेंट फॉर्म अगर हम देखें तो 2018 से 2022 यानी 4 साल के अंदर 5 मैच हुए हैं। ऑस्ट्रेलिया 4 बार जीता है, इंडिया 1 बार जीता है इन ODI format. अब इन ODI format में ही अगर हम और तगड़ी बात कर लें, यानी ओवरऑल बात कर लें, आज तक जितने भी इंडिया और ऑस्ट्रेलिया ने साथ में मैच खेले हैं 1978 से 2022 तक, टोटल भाई 50 मैच खेले हैं, ऑलमोस्ट हाफ सेंचुरी। उसमें गाइज ऑस्ट्रेलिया ने 41 मैच जीते हैं, इंडिया ने 9 मैच जीते हैं। ये दिखाता है कि इंडिया का सिर्फ यही स्क्वाड नहीं, इंडिया का आज तक जो भी स्क्वाड आया 1978 से लेके और इस स्क्वाड तक, ऑस्ट्रेलिया के सामने सिर्फ 9 मैच जीते हैं, 41 मैच हारे हैं ODI cricket में। बात करते हैं गाइस हम वानखेड़े की वेन्यू की। इस वेन्यू के ऊपर इंडिया ने 5 बार खेला है, 2 बार जीता है। ऑस्ट्रेलिया ने सिर्फ 2 बार यहाँ पर खेला था इंडिया के सामने ही और जीता था। wankhedestadium की गाइस ODI का सीन देख लेते हैं। तो लास्ट मैच का गेम गाइस आपको याद होगा, मैं एक बहुत अच्छी चीज़ बताने वाला हूँ भाई, जिसने वेन्यू को समझ लिया वो सब समझ लेगा। लास्ट मैच का गेम यहाँ पर हुआ था वर्ल्ड कप का अभी रिसेंट में semifinal first, India versus New Zealand, November 15 2023 को। और लास्ट वुमेंस का गेम यहाँ पर हुआ था गाइस 2019 में फरवरी 28 को, इंडिया वर्सेस इंग्लैंड वुमेंस के बीच में। तो पहले हम मेंस के मैच में देख लेते हैं, क्योंकि ये बिल्कुल ही रिसेंट है हमारे लिए, पिछले महीने की बात है, मतलब एक महीने से ज़्यादा हो गया, लेकिन बिल्कुल रिसेंट ये है। तो ग्राउंड कह रहा हूँ, पिच और वेन्यू मतलब किस तरीके से रिएक्ट किया था वो हम देख लेते हैं। मेंस के मैच में देखो आप, होम टीम जो थी यानी कि इंडिया, उसने कहा था हम पहले बैटिंग करेंगे। 397 बनाए थे सिर्फ 4 विकेट के नुकसान पर, हाई स्कोरिंग एनकाउंटर। 327 पे कोलैप्स हुई थी टीम जो चेस कर रही थी। पहली पारी में लेफ्ट आर्म पेसर को 1 विकेट मिला था, राइट आर्म पेसर को 3 विकेट मिले थे, यानी 4 विकेट टोटल गिरे थे पहली पारी में। दूसरी पारी में आ जाओ, राइट आर्म पेसर्स को 9 विकेट मिले थे, लेफ्ट आर्म चाइना मैन को 1 विकेट मिला था। अब ये 9 विकेट जो राइट आर्म पेसर्स को मिले थे उसमें से 7 विकेट जो हैं वो सिर्फ एक ही बंदे को मिले थे, जो कि था लेजेंड अपना शमी, मोहम्मद शमी। सिर्फ एक बंदे को मिले थे 7 विकेट, यानी एक क्वालिटी पेसर जो तगड़ा पेस जनरेट करता है उसको यहाँ पर 7 विकेट मिले थे लास्ट मैच के अंदर। विमेंस मैच की बात करें 2019 में जो हुआ था उसमें भी होम टीम जो थी उसने कहा था हम पहले बैटिंग करेंगे। यहाँ पर भी होम टीम ने कहा हम बैटिंग करेंगे, तो भाई आप समझ जाओ 205 बनाए थे बैटिंग करते हुए इंडिया ने 8 विकेट के नुकसान पर। चेज हो गया था लेकिन 8 विकेट दूसरी पारी में भी आए थे। बात करते हैं पहली पारी में जो 9 विकेट थे, हाँ 9 ही थे शायद ये गाइस, या सॉरी मैंने गलत लिख दिया, 8 होंगे। जो एक 8 विकेट आए थे जो पहली पारी में, वो किसने लिए थे?
पेसर्स ने लिए थे 8 के 8 विकेट, लेकिन उसमें से 5 विकेट जो हैं वो एक लेजेंड ने लिए थे जो कि हैं कैथरीन सीवर ब्रंट। यानी एक बात अगर मैं आपको बताऊं, जैसे यहाँ पर एक क्वालिटी पेसर था जो कमाल का पेस जनरेट करता था, उसको 7 विकेट मिले। एक यहाँ पर थी उनको फीफर मिला, 5 विकेट का हॉल मिला। तो भाई एक जो क्वालिटी आप अब बस यही तो आपको दिमाग लगाना है, दोनों टीम में से कौन ऐसा है जो एब्सोल्यूट हो, एब्सोल्यूट क्वालिटी जनरेट कर सकता है विद the pace, उसको यहाँ पर मुझे लग रहा है 2 से ज़्यादा विकेट्स मिलेंगे। दूसरी पारी में इसी मैच के अंदर वुमेंस में 5 विकेट पेसर्स को मिले थे, right arm off break spinner को 1 विकेट मिला था, 2 विकेट मिले थे लेग ब्रेक स्पिनर्स को। यानी विकेट का फॉल आपने देखा, रन्स के साथ विकेट का फॉल भी यहाँ पर बराबर रहता है। जितने इंपॉर्टेंट आपके लिए कह सकते हो 3 से 4 बैटर हैं दोनों टीम के मिला के, उतने ही इंपॉर्टेंट आपके लिए यहाँ पर ऑलमोस्ट कह सकते हो 3-3 बॉलर तो आपको दोनों टीम के लेने ही पड़ेंगे। एक जो स्ट्रॉन्ग आपको लग रही है उसके 4 प्लेयर आप ले सकते हो, है ना, क्योंकि बॉलर्स का भी महत्व यहाँ पर है अच्छा खासा। आप देखो ना, 14 विकेट गिरे, 16 विकेट गिरे, यानी 2 मैच के अंदर 30 विकेट गिरे। तो बॉलर्स का भी यहाँ पर इम्पोर्टेंट रोल है और बैटर्स का रोल तो है ही है। लेकिन बैटर्स आपको पता है, मैंने बोला 3 से 4 टोटल आप ले सकते हो, 2-2 दो टीम के जो आपको लग रहा है अच्छा कर सकते हो।
गाइस यहाँ से हम बात कर लेते हैं दोनों ही टीम के स्क्वाड की। तो सबसे पहले इंडिया की बात करते हैं। इंडिया के पास गाइस जो है 4 अनकैप्ड प्लेयर्स हैं जिनका ODI के अंदर डेब्यू हो सकता है। श्रेयंका पाटिल, मन्नत कश्यप, साइका इशक और यहाँ से तितास साधु का, जिसमें से 3 तो स्पिनर्स ही हैं गाइस। HarmanPreet Kaur कैप्टन है, Smriti Mandhana वाइस कैप्टन है, जैमी है, मतलब लगभग सिमिलर स्क्वाड है टू टेस्ट, बस अमनजोत कौर आपको अलग दिखेंगी। यहाँ से गाइस आपको हरलीन देओल खिला सकते हैं और बाकी कोई नहीं। राजेश्वरी गायकवाड़ जो है उनको रेस्ट दिया गया है। बाकी गाइस ऑस्ट्रेलिया के ODI squad की हम बात करते हैं तो इसमें गाइस डार्सी ब्राउन है, कमाल का पेस है जिनके पास, एशले गार्डनर है और ऑफ ब्रेक स्पिनर है, बैटिंग बॉलिंग सब में सुपर क्लास। किम गार्थ है, कमाल की पेसर है ये भी। हैदर ग्राम पेसर है, एलिसा हीली कैप्टन है टीम की। जैस जोनासन, कोई इंट्रोडक्शन की ज़रूरत है नहीं इनको। Alana King leg break spinner है, कोई भी लिचफील्ड है। तालिया मैग्रा टीम की vice captain, pacer, allrounder complete. Beth Mooney है, Ellyse Perry है, इनको भी कोई इंट्रोडक्शन की ज़रूरत नहीं है। शूटर है भाई, कमाल का पेस है इनके पास। एनाबेल सदरलैंड पेसर है ये भी और बैटिंग भी धुआंधार कर लेती हैं। Georgia Wareham leg break spinner, quick run scorer है, किसी भी उसमें आए हिटिंग करेंगी आएंगी तो, और आउट भी हो जाए तो कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि उनका काम ही वही है, बड़े बड़े शॉट्स खेलती हैं आके। इस वेन्यू के ऊपर बात करेंगे, इस वानखेड़े के ऊपर ODI cricket के अंदर प्लेयर्स ने कैसा किया हुआ है। इंडिया ने गाइस यहाँ पर 2012 से लेके 2019 तक मैचेस खेले हैं ODI cricket के। तो देखो कुछ ही प्लेयर्स ने खेला है यहाँ पर।
HarmanPreet Kaur ने 6 किया दूसरी पारी में, 63 किया पहली पारी में। Smriti Mandhana ने 24 किया पहली पारी में और 66 रन किया पहली पारी में। जैमी ने गाइस 48 किया इस वेन्यू पे। लास्ट 2 मैच इस वेन्यू पे दूसरी पारी में बैटिंग कर रही थी, दोनों ही मैच में डक पर आउट हुई थी इंग्लैंड के सामने। दीप्ति शर्मा ने इस वेन्यू के ऊपर 7 + 2 विकेट, विकेटलेस +6 not out और 27 not out +1 wicket, ये इनका परफॉर्मेंस है। बाकी गाइस किसी प्लेयर ने ODI cricket नहीं खेला है, लेकिन सबको ऑलमोस्ट कह सकते हो 99% प्लेयर्स को जितने स्क्वाड में इंडिया के सबको वानखेड़े के ऊपर खेलने का एक्सपीरियंस है T20 का, लेकिन ODI का नहीं है। ऑस्ट्रेलिया के प्लेयर्स की गाइस यहाँ से हम बात कर लेते हैं। तो इस वेन्यू के ऊपर 2012 में खेला था भाई, बहुत ऑलमोस्ट 11 साल हो गए। जेस जोनासन ने खेला था, 2 ही ओवर डाले थे, 1 विकेट निकाला था ODI यहाँ पर और 2 विकेट पहली पारी में। वहीं Ellyse Perry ने इस वेन्यू पे 2012 में खेला था वानखेड़े के ऊपर, 5 विकेट निकाले थे दूसरी पारी में, 2 विकेट निकाले थे पहली पारी में। तब Ellyse Perry 8-9 मतलब एज अ प्योर बॉलर खेलती थी। और 2012 में तो HarmanPreet Kaur भी इतने ही नंबर पे रहती थी, वो भी एज अ बॉलर ही खेलती थी, है ना। धीरे धीरे प्लेयर ऑलराउंडर बनता है। बाकी गाइस किसी प्लेयर को वानखेड़े के ऊपर खेलने का कोई एक्सपीरियंस नहीं है, स्पेशली ODI cricket. T20 तो इन्होंने भी खेला है थोड़ा थोड़ा यहाँ पर, लेकिन ODI का तो बिल्कुल ही एक्सपीरियंस नहीं है। ये हो गया गाइस वेन्यू रिकॉर्ड। तो वेन्यू रिकॉर्ड बहुत लिमिटेड है, तो आपको इतना हेल्पफुल नहीं होगा, इसलिए आपको क्या हेल्पफुल होगा वो है कैरियर का हेड टू हेड ODI। जब जब साथ में खेला है तो भाई प्लेयर्स ने क्या किया है ODI cricket के अंदर, पुराने से लेके बिल्कुल लास्ट लेटेस्ट तक का जो है आपको मैं बताने वाला हूँ। तो यहाँ से गाइस देखो, सबसे पहले हम अपने विजिटर्स की बात कर लेते हैं जो कि है ऑस्ट्रेलिया। डार्सी ब्राउन ने इंडिया के सामने ODI cricket के अंदर 4 विकेट, 1 विकेट, 3 विकेट, 3 मैच खेले, 8 विकेट लिए हैं। कमाल का परफॉर्मेंस है इंडिया के सामने। एशले गार्डनर ने इंडिया के सामने परफॉर्मेंस देखो, 1 विकेट, फिर 1 विकेट, फिर 1 विकेट, फिर बैटिंग आई तो 35 रन की और 3 विकेट लिए दूसरी पारी में। पहली पारी में विकेटलेस गई, 12 विकेट लिए, 67 किया, 1 विकेट लिया और लास्ट मैच विकेटलेस गई थी। किम गार्थ, हैदर ग्राम ने कभी इंडिया के सामने ODI नहीं खेला है। एलिसा हीली इंडिया के सामने 6 दूसरी पारी में, 14 not out, फिर 5 दूसरी पारी में, 38 दूसरी पारी में, 133 पहली पारी में, 77 दूसरी पारी में, 0 दूसरी पारी में, 35 और 72 दूसरी पारी में। अच्छा खासा रिकॉर्ड है, एक आध दो मैच छोड़ दो तो ODI cricket के अंदर। जेस जोनासन ने ODI में इंडिया के सामने देखो अच्छा ही परफॉर्मेंस किया है, 1 विकेट दूसरी पारी में, फिर 1 विकेट, फिर 2 विकेट, फिर 1 wicket, 29 not out, 32 not out, wicketless, wicketless, फिर विकेटलेस, 4 विकेट, 1 विकेट दूसरी पारी में, 1 विकेट, ऐसा इनका परफॉर्मेंस है।
एलेना किंग की बात कर लेते हैं, इंडिया के सामने एक ही ODI का मैच खेला है, उसमें 2 विकेट निकाले थे पहली पारी में। फोइबी लिचफील्ड की बात करें, इंडिया के सामने कभी खेला नहीं है ODI में। टी मैक ने इंडिया के सामने खेला है, 0 wicket, 3 wicket plus 74 run, 47 plus 1 wicket और विकेटलेस। बेथ मूनी ने इंडिया के सामने ODI cricket में देखो 45, 1, 34 not out, 125 not out, 52, 30 not out. Guys देखो 90% टाइम्स क्या होता है, या तो एलिसा हेली या बेथ मूनी, इन दोनों में से कोई एक स्टेप अप करता ही करता है। दोनों फ्लॉप हो जाए बहुत रेयर कंडीशन में होता है। Ellyse Perry पेस का गाइस रिकॉर्ड अगर आप देखोगे इंडिया के सामने तो मैं बताते बताते थक जाऊंगा, एक्सीलेंट रिकॉर्ड है, विकेट बहुत तगड़े लिए हैं इंडिया के सामने। लेकिन अगर आप देखोगे तो कैरियर में टोटल लास्ट कुछ मैचेस से बॉलिंग बहुत ना के बराबर कर रही हैं तो, लेकिन एक एक्सपीरियंस होता है ना प्लेयर का, काम में आ जाता है। HarmanPreet Kaur देखो कितने टाइम बाद उन्होंने बॉलिंग की, टेस्ट में मुश्किल से 5 ओवर 10 ओवर डाले होंगे, 2 बड़े विकेट उन्होंने लिए। तो वही है, प्लेयर का जो टैलेंट है वो काम में आता ही आता है। तो बिल्कुल Ellyse Perry नो डाउट, चाहे आपकी ग्रैंड लीग टीम हो, स्मॉल लीग टीम हो, आप सभी टीम में इनको रख सकते हो, कैप्टन वाइस कैप्टन भी दे सकते हो। शूटर का इंडिया के सामने कमाल का रिकॉर्ड है, 1 विकेट दूसरी पारी में, 2 विकेट, 0 विकेट दूसरी पारी में, 2 विकेट, 1 विकेट, 1 विकेट, 2 विकेट दूसरी पारी में और 0 विकेट। और वानखेड़े के ऊपर पेसर इंपॉर्टेंट होगा, तो शूटर यहाँ पर आपको 1 से 2 से ज़्यादा विकेट लेते हुए दिख सकती है। एनाबेल सदरलैंड ने इंडिया के सामने जो है एक ही बार खेला था, 3 विकेट उस मैच में निकाल दिए थे दूसरी पारी में। जॉर्जिया वरेहम ने इंडिया के सामने एक मैच खेला है, विकेटलेस गई थी। ये हो गया गाइस ऑस्ट्रेलिया के प्लेयर्स का परफॉर्मेंस इंडिया के सामने। बात करते हैं इंडिया के प्लेयर्स की, तो देखो HarmanPreet Kaur का भी अच्छा खासा रिकॉर्ड है। पहले मैंने आपको बताया बहुत नीचे खेलती थी स्टार्टिंग में, तो उसके बाद जो है अभी जो खेलना शुरू किया मतलब कुछ लास्ट ईयर से, तो आप देखो कुछ पारीज जो है 63, 42, 21, 22, 23, फिर ये 171 not out की एक नॉक आई थी, ये मतलब बाहर ही आई थी इंग्लैंड के अंदर, बहुत लेजेंडरी नॉक थी ये HarmanPreet Kaur की। उसके अलावा आप देखें तो एक डिसेंट रिकॉर्ड कह सकते हो, बैटिंग से इतना अच्छा नहीं, बॉलिंग अगर कराती है तो किया है, लेकिन वैल्यूएबल पिक रहेंगी, है ना, आपको बॉलिंग से सपोर्ट दे देंगे, नहीं तो बैटिंग से आपको सपोर्ट दे देंगे। और ODI है, कोई टेस्ट वेस्ट तो है नहीं, ODI मतलब हर प्लेयर आएगा और मारने की ही सोचेगा। Smriti Mandhana का ऑस्ट्रेलिया के सामने देखो बल्ला कैसा चला है, 102, 55 दूसरी पारी में, 3, 6, 12, फिर 52 दूसरी पारी में, फिर 16 पहली पारी में, 86 पहली पारी में, 22 दूसरी पारी में और 10। ये है इनका बिल्कुल recent form against Australia in ODI। Jamie ने इनके सामने क्या किया है, 1 रन किया पहली पारी में ऑस्ट्रेलिया के सामने और 42 किया है दूसरी पारी में। शफाली वर्मा ने 8 किया पहली पारी में, 22 किया पहली पारी में, 56 दूसरी पारी में और 12 किया है पहली पारी में अगेंस्ट ऑस्ट्रेलिया इन ODI।
शर्मा जी ने ऑस्ट्रेलिया के सामने ODI में देखो तो बैटिंग तो ठीक ही है, मतलब बैटिंग से तो इतनी उम्मीद भी नहीं लगाओ, लेकिन बॉलिंग से देखो wicketless 3 wicket, wicketless 1 wicket, wicketless 1 wicket, 1 wicket, मतलब इतनी ज़्यादा इफेक्टिव नहीं रहती है, लेकिन एज अ प्लेयर आपके लिए वैल्यूएबल रहेंगी क्योंकि थोड़ी बहुत बैटिंग से भी आपको जो है पॉइंट्स दे सकती हैं। यस्तिका भाटिया ऑस्ट्रेलिया के सामने ODI में 35, 3, 64 दूसरी पारी में और 59 किया हुआ है। ऋचा घोष ने ऑस्ट्रेलिया के सामने ODI में 32 not out, 44 0 पे आउट हुई थी दूसरी पारी में और 8 रन पहली पारी में किया है। पूजा वस्त्राकर ने ऑस्ट्रेलिया के सामने देखो विकेट्स लिए हैं, 2 wicket, 3 wicket, 1 wicket, wicketless, wicketless और कुछ रन भी किए हैं। वस्त्राकर भी पेसर हैं, अच्छी पेसर हैं, आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगी। मेन ये कि यूज़ किस तरीके से करते हैं ना भाई, T20 ODI ये जो शॉर्ट फॉर्मेट होते हैं उनमें आप जो कैप्टन है टीम का वो किस तरीके से अपने प्लेयर्स को यूज़ करता है, सबसे इम्पोर्टेंट यही होता है। बॉलर्स का रोटेशन कैसा करता है। ऐसा होता है ना कई बार कि एक बहुत रेगुलर बॉलर जो है उसको बहुत कम यूज़ करें, पार्ट टाइमर को ज़्यादा यूज़ करें, पार्ट टाइमर पिट भी रहा हो तो भी पार्ट टाइमर को ज़्यादा यूज़ करें, तो ऐसा भी हो जाता है। राणा जी की बात करें, right arm off break spinner, Australia के सामने विकेटलेस 12 रन, 2 प्लस विकेटलेस, 1 विकेट प्लस 30 run और 0 प्लस 1 विकेट किया हुआ है ODI cricket में। बाकी गाइस अमनजोत कौर, श्रेयंका पाटिल, मन्नत कश्यप, साइका इशाक, रेणुका, तीता साधु और यहाँ से हरलीन देओल, इन लोगों ने कभी भी ऑस्ट्रेलिया के सामने ODI cricket नहीं खेला है। बात करते हैं गाइस हमारे नेक्स्ट की। गाइस देखो मैंने आपको अभी वेन्यू समझा दिया और हेड टू हेड समझा दिया, यानी आपस में प्लेयर्स क्या करते हैं, बहुत काम में आएगा तीनों ही मैच आपके, है ना, क्योंकि बाकी जो मैचेस होंगे उनमें मैं आपको कोई प्रीव्यू दे दूंगा, कुछ जो मुझे बताना अगर होगा तो वो भी ज़रूरी नहीं है, क्योंकि एक ही वेन्यू पे तो मैंने आपको सब 90% 99% जो है सब कुछ बता दिया है। मेन आपका इस वेन्यू पे फोकस करना, जैसा मैंने आपको बताया लास्ट के दो मैच यहाँ पर कैसे हुए थे। अब हम बात करते हैं इस इंपॉर्टेंट सेक्शन की, जो कि है हमारा कैप्टन वाइस कैप्टन का। उससे पहले मैं आपको एक चीज़ और बता देता हूँ। अच्छा गाइस, मैं आपको कैप्टन वाइस कैप्टन बताऊँ उसके पहले मैं आपको कुछ वर्दी प्लेयर्स मैचअप बता देता हूँ, जो कि एक से ज़्यादा बार का है, उस पर आप थोड़ी सी नज़र डाल सकते हो। हालांकि 2 साल हो गए ODI नहीं खेला है साथ में, तो ऑब्वियस सी बात है कि प्लेयर्स जो हैं वो इम्प्रूवमेंट के लिए ही खेलते हैं। लेकिन ये है जो मैं आपको मैचअप बता रहा हूँ। अब किसी ने एक बार आउट किया वो लोग आपको बताएंगे, टाइम वेस्ट करेंगे, लेकिन ये सिंपल एक से ज़्यादा बार का है, तो इस पर आपको ध्यान देने की ज़रूरत है, स्पेशली ग्रैंड लीग के अंदर।
वर्दी ओनली की हम बात करेंगे। यास्तिका भाटिया डार्सी ब्राउन के सामने स्ट्रगल देखो, 32 बॉल 15 रन, 3 बार आउट किया है डार्सी ब्राउन ने यास्तिका भाटिया को। उसके बाद शेफाली का डार्सी ब्राउन के सामने 2 बार का स्ट्रगल है, 16 बॉल में सिर्फ 6 रन दिए हैं 16 बॉल में, और 2 बार आउट किया हुआ है। पूजा वस्त्राकर एक्स एनाबेल सदरलैंड, ये भी एक स्ट्रगल है, और वो भी एक बार नहीं 2 बार। शर्मा जी एक्स टी मैक यानी तालिया मैकराथ, 24 बॉल 10 रन 2 बार आउट किया है तालिया मैकराथ ने दीप्ति शर्मा को। ये भी एक गाइस वर्दी मैचअप है। ऑस्ट्रेलिया के प्लेयर्स का देखो, पूजा वस्त्राकर ने एशले गार्डनर को ट्रबल किया है, 15 बॉल में 10 रन और 2 बार आउट किया हुआ है। पूजा ने Ellyse Perry को भी पूजा ने ही ट्रबल किया है, 20 बॉल में सिर्फ 5 रन दिए, 2 बार आउट किया हुआ है। तो ये जो है वो मैचअप है आपको ग्रैंड लीग में काम में आने वाला है। बाकी गाइस गिव अवे की बात कर लेते हैं। इस वीडियो के अंदर एक गिव अवे भी है। ये गाइस फाइनल टच रह गया था, वो मैं अभी आधा घंटा सो के उठाऊँ इसलिए आपको मेरी आवाज़ ऐसी लग रही होगी, यही रह गया था जो वीडियो में देना था। 100 रुपीज़ का गिव अवे 50-50 दो बंदों को मिलेंगे। सिंपल क्वेश्चन है, 2 क्वेश्चन है, उसका आंसर करना है। पहला आपको लिखना है कमेंट में कि Smriti Mandhana इस मैच में कितने स्कोर बनाएंगी। लिख सकते हो जो भी आपको लग रहा हो कितने बनाएंगी, पूरी डिटेल आपको दी है, हेड टू हेड वेन्यू और सब कुछ आपको A to Z बताया है। कमेंट करो अपने हिसाब से कि Smriti Mandhana इस मैच में कितने रन्स बनाएंगी। सही होता है 50 रुपीज़, नहीं तो एक दूसरा चांस और है, आप पूरी वीडियो को देखना है इसके लिए। उसके बाद मैंने जो आपको 5 वैल्यूएबल पिक्स बताई हैं जो आपको अच्छी लगी हैं इस वीडियो के अंदर, या मतलब आप उसको कमेंट कर सकते हो, इसलिए मैं ये नया वो खोल रहा हूँ जिससे लोग कमेंट देखें तो उनको भी पता चले कि वीडियो के अंदर ऐसी क्या 5 चीज़ें थी जो वैल्यूएबल थी। तो हो सकता है वो सबकी मदद करे, है ना, जो जीतने वाला है उसकी नहीं, या जो फॉर्मेलिटी के लिए कर रहा है, जीतने के लिए कर रहा है उसकी नहीं, सबकी मदद हो। तो आपको ऐसी 5 चीज़ें लिखनी है जो वीडियो के अंदर आपको अच्छी लगी या जो वैल्यू आप यूज़ करने वाले हो ग्रैंड लीग में, स्मॉल लीग में, कहाँ क्या बोला है मैंने, या कोई सजेशन हो आपका, वो भी बस बेस्ट कमेंट होना चाहिए। तो 2 बंदों को मिलेंगे 50-50 रुपीज़। सिंपल करना है, कुछ एफर्ट नहीं करना है, बस वीडियो पूरी देखी होनी चाहिए सेम अकाउंट से जिससे आप कमेंट कर रहे हो। कमेंट आपका एडिट नहीं होना चाहिए और कमेंट जो है मैच की फर्स्ट बॉल से पहले होना चाहिए, बस that's it. चलते हैं गाइस कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी की तरफ, तीनों मैच में काम में आएगी। अब देखो गाइस, यहाँ पर जो मैं आपको पिक्स बता रहा हूँ इनको आप स्मॉल लीग में बनाओ, ग्रैंड लीग में बनाओ, किसी में भी बनाओ। सबसे पहला नाम गाइस बेथ मूनी, नंबर 2 पे एनाबेल सदरलैंड, नंबर 3 पे टी मैक, दोनों से आपको सपोर्ट देंगी एनाबेल सदरलैंड भी।
Smriti Mandhana या यास्तिका भाटिया दोनों में से किसी एक को अपनी टीम में रोटेट कर लेना है इस कैप्टन वाइस कैप्टन। स्मृति को स्मॉल लीग में ट्राई कर सकते हो कैप्टन, यास्तिका को भी स्मॉल लीग में वाइस कैप्टन ट्राई कर सकते हो। नंबर 5 पे एशले गार्डनर, बैटिंग बॉलिंग दोनों सपोर्ट। Ellyse Perry ये तो डिफ़ॉल्ट हो गए। एलिसे हीली, डार्सी ब्राउन कुछ टीम्स में वाइस कैप्टन कर सकते हो, मेनली ग्रैंड लीग्स में, स्मॉल लीग में वाइस कैप्टन तक ठीक है। एलेना किंग या जॉर्जिया वरेम, इन दोनों में से जो भी एक स्पिनर खेलता है उसको आप कर सकते हो। हाई प्रायोरिटी जो है जॉर्जिया वरेम को भी देना, को ही देना मतलब, क्योंकि ये आपको बैटिंग सपोर्ट भी दे सकती हैं, तो पॉइंट्स वहाँ पर आपके अच्छे खासे शफल होंगे। यहाँ पर गाइस एक चीज़ बता दूँ, 4 नाम ऐसे हैं इंडिया की तरफ से, शेफाली, कौर, जैमी, पूजा। इन 4 में से एक जो है एनी वन आपके लिए बहुत हैंडी रहेगा इस मैच के अंदर, इस पूरे तीनों मैच के अंदर। तो इन 4 प्लेयर्स का हर टीम में आपको रोटेशन करना है ग्रैंड लीग की, हर टीम में। स्मॉल लीग में अगर आप मुझसे पूछोगे तो आप कौर के साथ जा सकते हो या पूजा, इन दोनों के साथ जा सकते हो, या जैमी के साथ भी जा सकते हो। वो एक वही कॉल है जो हमको लेना है, वो हम अपनी फाइनल टीम में लेंगे हम बेस ऑन टॉस। लेकिन ये 4 प्लेयर है ना, इनको घुमाना बेफिक्र हो गए, हर टीम में होने ही होने चाहिए रोटेट करते करते, क्योंकि ये 4 ऐसे ऑप्शन हैं जो पार्ट टाइमर्स हैं इंडिया के। शेफाली के हाथ में कभी भी बॉलिंग आ सकती है, जैमी के हाथ में कभी भी बॉलिंग आ सकती है, HarmanPreet Kaur तो खुद ही कैप्टन है, खुद कभी भी कर सकती है, और पूजा कभी भी बैटिंग अच्छी कर सकती है। पूजा तो बॉलर है ही है, है ना, पूजा को तो आपको टीम में रखना ही है, लेकिन बैटिंग कभी भी अच्छी कर सकती है, आपको 30-40 रन दे सकती है, तो वहाँ पर वो एक ट्रम्प हो सकती है आपके लिए अगर आपकी वो एक आध ग्रैंड लीग टीम में कैप्टन वाइस कैप्टन रही तो। तो ये गाइस जो पिक्स हैं इनका आप पूरा फ़ायदा उठाएं, एक मैच नहीं तीनों मैच के अंदर, और बढ़िया से बढ़िया रिजल्ट लेके आए, ग्रैंड लीग हो स्मॉल लीग हो सब। पहला मैच है, ग्रैंड लीग नहीं जीत पाए आप, आपको पता चल जाएगा आपने क्या गलती करी। अगर आपने 6 टीम पहले मैच में बनाई है, ये 6 टीम तो आपको रखनी ही रखनी है अपने नेक्स्ट मैच में ग्रैंड लीग के अंदर, ठीक है। और जो 4 कॉम्बिनेशन 5 कॉम्बिनेशन आपको उस दिन के लिए सही लग रहा हो वो रख लेना कंडीशंस के हिसाब से। पिच यूज्ड रहेगी, वेन्यू तो सेम है, पिच यूज्ड रहेगी, लेकिन इस पर स्टिक ज़रूर करना भाई, अपने कॉम्बिनेशंस को अपने प्लेयर्स को कभी छोड़ा नहीं करो। ये 6 आपकी होनी चाहिए। सेकंड में भी मान लो आपकी अच्छी रैंक आई लेकिन आप एक बड़ी अमाउंट नहीं जीत पाए, तो थर्ड मैच में आप अपनी ये 6 और 4 या 5 जो भी हो 10 टीम इनको फिर से बैक करना, और यहाँ पर थर्ड मैच में जो आप 1-2 कॉम्बिनेशन एक्स्ट्रा बनाना, बस ज़्यादा कॉम्बिनेशन के चक्कर में पड़ना नहीं। आपकी ये 10 टीम जो है ना आपको 100% जिता के ही रहेंगी एक अच्छी अमाउंट ग्रैंड लीग के अंदर। बेसिक कॉम्बिनेशंस पे ध्यान देना कुछ, और कुछ में जो मैंने रोटेशंस बताया उनका आपको ध्यान रखना है, उस तरीके से रोटेशन आपको करते रहना है। बाकी जो मैंने आपको वेन्यू बताया उस पर थोड़ा सा स्पेशल आप ध्यान दो और बहुत अच्छा रिजल्ट लेके आओ इस मैच के अंदर, क्योंकि मैंने जितने अच्छे से समझाया इतनी वैल्यू आपको कहीं पर भी नहीं मिलेगी। आप किसी वेबसाइट पर चले जाओ, किसी यूट्यूब वीडियो में चले जाओ, किसी प्रीव्यू पर चले जाओ, कहीं आपको नहीं मिलेगा जो मैंने आपको यहाँ पर सारा इकट्ठा बता दिया है। तो guys thank you for watching the video. Please सब लोग गिव अवे में पार्ट लेना जो मैंने दिया है, जिससे मैं आगे और गिव अवे दे सकूँ। अभी क्या है, चैनल पे इतना ट्रैफिक नहीं है, तो मतलब इंस्टाग्राम पे भी नहीं है। अगर मैं बोलूँगा फर्स्ट लाइक वाले को, मेरी तो बहुत इच्छा है देने की फर्स्ट लाइक वाले को, लेकिन बार बार सेम बंदे लाइक कर सकते हैं क्योंकि कोई टास्क ही नहीं है, कोई एफर्ट ही नहीं है फर्स्ट लाइक करने में, है ना। तो इसमें गिव अवे फिर हम कितनी बार देंगे एक बंदे को, रोज़ तो नहीं देंगे एक ही एक बंदे को, कोई जीत भी नहीं पाएगा फिर इस तरीके से। दो या तीन ही बंदे होंगे जो डेली जीतेंगे, इसलिए थोड़ा ट्रैफिक बढ़ता है। तो फिर जो है हाँ, फर्स्ट लाइक फर्स्ट कमेंट वाला गिव अवे भी जो है हम रखेंगे। अभी के लिए जो दो मैंने गिव अवे रखे उसमें पार्ट लीजिए। टीम इसकी फाइनल में आपको दे दूँगा। मैंने आपको वैसे 99% चीज़ें बता दी हैं, 1% जो है मेरा स्मॉल लीग का है। देखो मुझसे भी अच्छी, मैं हर बार कहता हूँ, अगर आपने वीडियो देखी है मुझसे लाख गुना अच्छी विनिंग टीम आप स्मॉल लीग में बना सकते हो, ग्रैंड लीग में बना सकते हो। तो अपने ऊपर कॉन्फिडेंस रखना, अपने जो नॉलेज लिया उसके ऊपर कॉन्फिडेंस रखना और बहुत अच्छा रिजल्ट इस मैच के अंदर लेके आना है। Thank you for watching the video guys.